हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस हमारे इस वीडियो में। आज हम लोग प्रकाश के अगले टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, Quantum Theory of Light, जिसको कि प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत कहते हैं। इसके बारे में आज हम लोग जिक्र करने वाले हैं। इससे पहले हमने प्रकाश का कण का सिद्धांत और प्रकाश के तरंग सिद्धांत के बारे में जिक्र किया था, एक न्यूटन साहब का और एक हाइगन्स साहब का। इसके बाद आ जाते हैं आपके albert einstein साहब। इससे पहले आप ये समझ लीजिए कि जो प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत है, इसके बारे में दो वैज्ञानिक ने जिक्र किया था, जिनका नाम है आपका नील बोर्स और एक प्लांक, मैक्स प्लांक है। दो वैज्ञानिक थे और उन दो वैज्ञानिकों ने प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत के बारे में या फिर क्वांटम थियरी के बारे में, याद रखिएगा कि क्वांटम थियरी जो है, इस क्वांटम थियरी के दो संस्थापक माने जाते हैं, एक नील बोर्स और दूसरा मैक्स प्लांक को माना जाता है। इनके क्वांटम सिद्धांत पे जो योगदान रहा इनका, इस आधार पर इनको क्वांटा के लिए जो क्वांटा में सिद्धांत रहा, इसके लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। लेकिन albert einstein जो है वह क्वांटम सिद्धांत या क्वांटम थ्योरी के तीसरे संस्थापक माने जाते हैं, मतलब थर्ड पिलर माने जाते हैं। इससे पहले नील बोर्स और मैक्स प्लांक ने क्वांटम थियरी के बारे में अपना जिक्र दिया था। अब क्वांटम थियरी में आइंस्टीन जो है 1905 ईस्वी में, याद रखिएगा 1905 ईस्वी में आइंस्टीन ने अपने हिसाब से क्वांटम थियरी को प्रस्तुत प्रस्तुत किया, जिसके लिए इन्हें तीसरा संस्थापक माना जाता है। इन्होंने कहा कि प्रकाश जो है, प्रकाश फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रस्तुत करता है। अब एक चीज यहां पर समझना पड़ेगा हमें कि जब न्यूटन साहब ने प्रकाश का कणिका सिद्धांत दिया था तो उसमें तरंग के बारे में जिक्र नहीं था। जब तरंग सिद्धांत दिया तो उसमें तरंग का तो सिद्धांत था, लेकिन विद्युत प्रवाह के बारे में या विद्युत प्रभाव के बारे में उस पर कोई जिक्र नहीं था, इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में कोई जिक्र नहीं था। तो वो जो कमी रह गई थी, उस कमी को पूरा करने के लिए albert einstein का क्वांटम थियरी जो है वो थोड़ा कारगर साबित हो सका। थोड़ा विवाद भी हुआ, लेकिन ये थियरी जो है कारगर सिद्ध हो पाया, जिससे कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है लाइट का, उसके बारे में इन्होंने समझाया। अब इस इलेक्ट्रिक इफेक्ट के आधार पर आइंस्टीन साहब ने क्या कहा कि प्रकाश जो है, याद रखिएगा कि कहते हैं कि albert einstein 1950 में प्लांक्स, जो प्लांक्स साहब थे, उनके क्वांटम थियरी के आधार पर, उनके क्वांटम थ्योरी के आधार पर उनके जो मैथमेटिकल कैलकुलेशंस थे या फिर गणितीय जो व्याख्या थी, उसके आधार पर इन्होंने एक बहुत अच्छी भौतिक व्याख्या की, भौतिकी में व्याख्या कर दी। और उन्होंने कहा कि प्रकाश ऊर्जा मान लीजिए कि यहां से कोई एक प्रकाश स्रोत है, इससे जब प्रकाश ऊर्जा निकलती है तो जब यहां से प्रकाश ऊर्जा निकल रही है तो ये ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडलों के रूप में निकलती है। याद रखिए, याद रखिएगा किसके रूप में निकलती है, ऊर्जा के छोटे-छोटे, क्योंकि प्रकाश क्या है, तो प्रकाश ऊर्जा है, तो प्रकाश ऊर्जा बंडल, उन ऊर्जा बंडलों के रूप में निकलती है, जिसको कि क्या नाम दिया गया, जिन्हें क्वांटा कहा गया, जिनका क्या नाम रखा गया, क्वांटा रखा गया के रूप में होता है। अब इन क्वांटा को ही क्या कहा जाता है, फोटोन कहा जाता है, फोटोन कहा जाता है। इन्हीं क्वांटा को क्या कहा जाता है, फोटोन कहा जाता है। तो याद रखिएगा कि इनके सिद्धांत के अनुसार, किनके, आइंस्टीन के सिद्धांत के अनुसार प्रकाश ऊर्जा बंडलों के रूप में होता है, जिन्हें क्वांटा कहते हैं, और प्रकाश के इन बंडलों को फोटोन कहते हैं। इसी के रूप में जो है प्रकाश आगे तक बढ़ती है। जब किसी प्रकाश स्रोत से प्रकाश निकलती है तो वह छोटे-छोटे ऊर्जा के बंडलों के रूप में निकलती है और उस ऊर्जा बंडल से प्रकाश किरण जो है वो सभी दिशाओं में गमन करती है, जिस कारण से जो है प्रकाश जो है वह फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट प्रस्तुत करता है या फिर विद्युत चुंबकीय प्रभाव को दिखाता है, दर्शाता है। इसी आधार पर जो है यहां से क्या मिला कि प्रकाश का जो कण का गुण था और प्रकाश का जो तरंग वाला प्रकृति था, याद रखिएगा प्रकाश की दोहरी प्रकृति होती है, कण की प्रकृति और तरंग की प्रकृति, इन दोनों के बीच जो है एक प्रॉपर सामंजस्य जो स्थापित होना था वो अब यहां पर हो गया। याद रखना है आपको कि न्यूटन ने जब सिद्धांत दिया था तो उन्होंने सिर्फ कण के बारे में कहा था, हाइगेंस ने जब कहा था तो सिर्फ तरंग के बारे में कहा था, लेकिन जब albert einstein आए, जब उन्होंने क्वांटम थ्योरी दिया लाइट का, उसमें उन्होंने दोनों के बीच जो सामंजस्य होना चाहिए, जो कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, उसके बारे में वो स्थापित सिंपल वे में हो गया। और आइंस्टीन के इसी थ्योरी के अनुसार जो है प्रकाश जो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को प्रस्तुत करता है, और इसी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के थ्रू जो है इन्होंने जब क्वांटा के बारे में बताया, क्वांटा क्या हो गया, तो क्वांटा जो है प्रकाश ऊर्जा बंडलों को ही क्वांटा कहा जाता है। प्रकाश के छोटे-छोटे जो ऊर्जा के बंडल होते हैं उन्हीं को क्वांटा कहा जाता है। जब वर्णन किया इन्होंने तो इसी कारण से इनको 1921 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया। किस पर? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जब प्रकाश का प्रस्तुत किया गया तो 1921 में इनको नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया। मैक्स प्लांक को भी नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया उनके क्वांटम थ्योरी को लेके। और आइंस्टीन ने, आइंस्टीन ने 1950 ईस्वी में क्या कहते हैं इफेक्ट के बारे में बताया या फिर क्वांटम थ्योरी के बारे में जिक्र किया। उम्मीद करता हूं कि प्रकाश का जो यह क्वांटम थ्योरी है आपको थोड़ा सा समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये टॉपिक बहुत लंबा होता है। मैंने सिर्फ P.C.S के आधार पर जो चीजें जाननी चाहिए उसके बारे, उसके आधार पर मैंने बता दिया, क्योंकि ये इफेक्ट, ये इससे पहले आपको नील बोर्स के बारे में पढ़ना होगा, क्या इन्होंने इफेक्ट दिया था, उससे पहले आपको मैक्स प्लांक के बारे में पढ़ना होगा। लेकिन उतनी ज्यादा व्याख्या करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम लोग जो P C S पर्पस है हमारा, उस पर्पस के लिए जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसके बारे में हमें समझना चाहिए, इसीलिए हमने इसे छोटा सा रखा है। और आप लोग से उम्मीद है कि आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देखिए, क्योंकि ये आपके परीक्षा के लिए है और आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से है। तो उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो, छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा और इस वीडियो के माध्यम से आपके ज्ञान में थोड़ा बहुत वृद्धि तो जरूर होगा। तब तक के लिए इस वीडियो को अच्छे से देखिए। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.